खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Indiatime24news और मैं हूं आपके साथ दीपक। महाराष्ट्र के औरंगाबाद से एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है, जहां रेल की पटरी पर प्रवासी मजदूरों को एक मालगाड़ी ने रौंद दिया। जरा देखिए हमारी ये रिपोर्ट। सुबह के करीबन साढ़े छह बजे थे जब महाराष्ट्र के औरंगाबाद से एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई। घटना जालना रेलवे लाइन के पास की है, जहां 16 मजदूरों की मौत हो गई जबकि कई अन्य मजदूर घायल बताए जा रहे हैं। हादसा औरंगाबाद जालना रेलवे लाइन के पास हुआ। हादसे के बाद रेल मंत्री ने जांच के आदेश दे दिए हैं। बता दें कि कोरोना की वजह से देश में लॉकडाउन लागू है और यातायात का कोई भी साधन नहीं चल रहा। ऐसे में सभी प्रवासी मजदूर अपने घर पैदल जा रहे थे, जिस दौरान ये हादसा हुआ। फिलहाल घटना के बाद सूचना मिलते ही स्थानीय प्रशासन और रेलवे के अधिकारी मौके पर पहुंचे हैं। दक्षिण सेंट्रल रेलवे के चीफ पब्लिक रिलेशन ऑफिसर का कहना है कि औरंगाबाद में करमांड के पास एक हादसा हुआ है, जहां मालगाड़ी का एक खाली डिब्बा कुछ लोगों के ऊपर चल गया है। आरपीएफ और स्थानीय पुलिस मौके पर मौजूद है। भारतीय रेलवे की ओर से इस हादसे को लेकर जो बयान जारी किया गया है, उसमें कहा गया है कि औरंगाबाद से कई मजदूर पैदल सफर कर आ रहे थे। कुछ किलोमीटर चलने के बाद ये लोग ट्रैक पर आराम करने के लिए रुके। उस वक्त मालगाड़ी आई और उसकी चपेट में कुछ मजदूर आ गए। जब इस दर्दनाक हादसे की खबर पीएम मोदी को लगी तो उसके बाद पीएम मोदी ने किस तरह से दुख जताया, दिखाएंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। जल्द लौटते हैं।
भगत चंद्रा हॉस्पिटल विश्व की सभी आधुनिक और बुनियादी सुविधाओं से परिपूर्ण एक world class multi speciality hospital. Mahavir enclave Palam Dabri road पर स्थित साउथ वेस्ट दिल्ली का एकमात्र मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, जहां 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध हैं वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स और helping staff. Doctor C M Bhagat द्वारा स्थापित भगत चंद्रा हॉस्पिटल, आपकी सेहत का ख्याल रखना ही इसकी प्राथमिकता है, वो भी अफोर्डेबल रेट्स में।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आइए आपको बताते हैं कि इस दर्दनाक हादसे को लेकर पीएम मोदी ने किस तरह से दुख जताया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी औरंगाबाद में हुए रेल हादसे पर दुख व्यक्त किया है। पीएम मोदी ने ट्वीट कर लिखा है कि औरंगाबाद में हुए रेल हादसे में जिनकी जान गई है उससे काफी दुख पहुंचा है। पीएम मोदी ने इस हादसे के बारे में रेल मंत्री पीयूष गोयल से बात की और हालात का जायजा लेने को कहा। आपको बता दें कि कोरोना की वजह से लगे लॉकडाउन के कारण देश भर में मजदूर फंस गए थे। कई जगह से हजारों की संख्या में मजदूर पैदल ही अपने गांव घर की ओर निकल रहे थे। ऐसे में रात को रुकने के लिए सैकड़ों मजदूरों ने रेलवे ट्रैक का सहारा लिया।
बीते दिनों केंद्र सरकार की ओर से मजदूरों को उनके राज्य वापस भेजने के लिए इजाजत दे दी गई थी, जिसके बाद राज्य सरकारों ने बसों की व्यवस्था कर अपने मजदूरों को बुलाया। इसके अलावा रेलवे की ओर से स्पेशल श्रमिक ट्रेन भी चलाई गई, जो मजदूरों को उनके राज्य वापस पहुंचा रही है। लॉकडाउन का जब पहली बार ऐलान हुआ था, उसके बाद से ही लाखों की संख्या में मजदूर जहां पर थे वहीं फंस गए थे। खाने और रोजगार की चिंता में मजदूर पैदल ही अपने गांव की ओर चल दिए थे। इसके पहले भी रास्ते में हुए कुछ एक्सीडेंट में प्रवासी मजदूर अपनी जान गंवा चुके हैं। गौरतलब है कि देश के अलग-अलग हिस्सों में अब राज्य सरकार की ओर से की गई सिफारिश पर स्पेशल श्रमिक ट्रेन चलवाई जा रही है। इस दौरान राज्य सरकारों की ओर से जो लिस्ट दी जा रही है, उन्हें ही ट्रेन में सफर करने की इजाजत दी जा रही है। ऐसे में जिन मजदूरों का नाम इस लिस्ट में नहीं है, वो जहां हैं वहीं फंसे हैं। इस दर्दनाक हादसे में अपनी जान गंवाने वाले सभी प्रवासी मजदूर मध्य प्रदेश के रहने वाले थे। ऐसे में सीएम शिवराज ने सभी मृतकों के परिजनों के लिए पांच-पांच लाख रुपए के मुआवजे का ऐलान किया है। इसके साथ ही उन्होंने रेल मंत्री पीयूष गोयल से बात कर घायलों की सहायता करने को कहा है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश विदेश की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Indiatime24news। नमस्कार।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।